आज के इस वीडियो में Educational Psychology में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं Motor development के बारे में, क्रियात्मक विकास के बारे में कि Motor development होता क्या है। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस इमेज में आप देख रहे हैं कि फर्स्ट अगर इमेज में आप देखें तो दो बच्चे जो है वो बैडमिंटन खेल रहे हैं। सेकंड इमेज में देखें तो एक जो बच्चा है जंप कर रहा है। थर्ड में आप देखेंगे तो बॉल को बाउंस कर रहे हैं दो बच्चे। और फोर्थ इमेज में अगर आप देखेंगे तो एक बच्चा एक सर्कल में एक ऑब्जेक्ट डाल रहा है जिसमें उसके फिंगर्स का यूज हो रहा है। ठीक है, तो फर्स्ट इमेज में जो है बच्चे अपने हैंड्स और पैरों का यूज कर रहे हैं। सेकंड में जो है जंप के लिए जो बच्चा है अपने पैरों का यूज कर रहा है। और थर्ड में है आप देखेंगे तो इसमें बच्चे अपने फिंगर्स का, हाथों का यूज कर रहे हैं और फोर्थ में भी अपने फिंगर्स का यूज कर रहे हैं। तो जब बच्चा पैदा होता है तो पैदा होते ही क्या वो अपने पैरों का, हाथों का और फिंगर्स का यूज करने लगता है, या इसमें टाइम लगता है, एक टाइम के साथ होता है? तो जाहिर सी बात है जब बच्चा पैदा होता है और धीरे-धीरे बड़ा होता है तो टाइम के साथ वो अपने हाथों का मूवमेंट, पैरों का मूवमेंट, फिंगर्स का यूज करना, ये चीजें टाइम के साथ सीखता है। तो अगर हम इसको लिंक करें Motor development से या क्रियात्मक विकास से, ठीक है, तो the word motor refers to muscular movement, कि motor शब्द का अर्थ पेशीय गति से है। तो पेशीय गति या मस्कुलर मूवमेंट चाहे हाथों की है, चाहे पैरों की है, चाहे फिंगर्स की है, तो इसे ही हम क्या कहते हैं, Motor development या क्रियात्मक विकास, जो पैदा होते ही अचानक से नहीं आती, बल्कि बच्चा धीरे-धीरे एक्टिविटी करके इन चीजों को सीखता है, चाहे अपने हाथों का यूज करना, चाहे पैरों का यूज करना, चाहे फिंगर्स का यूज करना। Okay, it is a voluntary movements of parts of the body, कि यह शरीर के हिस्सों की एक स्वैच्छिक गति है। जब आप जंप करने के लिए सोचते हैं तो आपके अपने पैर अचानक से जमीन से ऊपर उठ जाते हैं। ठीक है, आप जब बैडमिंटन खेलते हैं तो शटल कॉक जब आपकी तरफ आती है तो आपकी हाथ जो है रैकेट को लेकर उस तरफ अपने आप चले जाते हैं। ओके, बॉल को बाउंस करते हैं तो बॉल जब जमीन पर लगकर ऊपर आती है तो आपके हाथ अपने आप से बॉल की तरफ बढ़ जाते हैं। तो ये क्या हुआ, it is a voluntary movements of the parts of the body, कि ये शरीर के हिस्सों की एक स्वैच्छिक गति है। This includes control over gross movement and final coordination, कि इसमें ग्रोस गतियों पर नियंत्रण और बेहतर समन्वय शामिल है। ठीक है, तो आपने कभी भी देखा होगा, आप छोटे बच्चों को देखो, ठीक है, तो आप छोटे बच्चे को देखते हैं तो जब बच्चा अभी चलना नहीं सीखता, पेट के बल रेंगता है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह सरकता है, तो आप उसके सामने कोई भी चीज रखोगे तो सबसे पहले बच्चा फिंगर का यूज नहीं करता, बल्कि उस पर हाथ मारता है। ठीक है, धीरे धीरे करके उसको अपने हाथ में ग्रिप पकड़ने लगता है और धीरे धीरे अब जब बच्चा दो तीन साल का होता है तो अपने फिंगर्स का यूज करना शुरू करता है। ठीक है, तो हमने क्या देखा कि जो बच्चा है अपनी फिंगर्स का यूज करना बिल्कुल अचानक से नहीं सीखता, बल्कि इसमें टाइम लगता है। पहले अपने शोल्डर का यूज करता है, फिर हाथों का यूज करता है, लास्ट में जाकर फिंगर्स का यूज करना सीखता है। इसी तरीके से बच्चा पैदा होते ही अचानक से खड़ा नहीं होने लगता, सबसे पहले बैठना सीखता है, खड़ा होना सीखता है, घुटनों के बल चलना सीखता है, फिर खड़ा होना सीखता है, और खड़ा होने के बाद फिर बच्चा वॉक करना सीखता है, दौड़ना सीखता है, जंप करना सीखता है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि this includes control over gross movements and final coordination, की इसमें ग्रोस गतियों पर नियंत्रण और बेहतर समन्वय, चाहे हाथ पैरों का है, चाहे फिंगर्स का है, चाहे आंखों का है, तो यहाँ पे एक फाइनल कोऑर्डिनेशन या बेहतर समन्वय शामिल होता है, ठीक है। तो इधर आप इमेज में आप देखेंगे कि फर्स्ट इमेज में जो है बच्चे जंप कर रहे हैं, सेकंड इमेज में है जो अपने फिंगर्स का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी के एग्जाम्पल को लेते हुए हम Motor development की बात कर रहे हैं। तो इसके भी दो फॉर्म होते हैं, कौन-कौन से होते हैं? Development of gross motor skill और development of fine motor skill. तो ग्रोस क्या है और fine motor स्किल क्या है, इसको भी हम जान लेते हैं कि अगर ग्रोस की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है कि हमारे जो पैरों का मूवमेंट है, हमारे हाथों का मूवमेंट है, जैसे जंप करना, रनिंग करना, स्किपिंग करना, ये चीजें आ जाती हैं। किसमें आ जाती हैं? gross motor स्किल में। और अगर हम फाइन की बात करें तो fine motor स्किल में क्या आता है? सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल में, जिसमें हम अपने फिंगर्स का यूज करते हैं। फिंगर्स का यूज करके चाहे लिखने की बात करें, चाहे ड्राइंग करने की बात करें, ठीक है, चाहे हम जैसे बच्चे जो है पजल्स को जोड़ते हैं तो इसकी बात करें, तो gross motor स्किल में क्या आते हैं, बड़ी चीजें आती हैं जैसे चलना, वॉक करना, जंप करना, और फाइन में छोटी जिसमें हम अपने फिंगर्स का यूज करते हैं। तो अब इनको हम एक एक करके जानते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें ग्रोस क्रियात्मक कौशल का विकास या development of gross motor skill, so gross motor development refers to control over large muscles, कि जो इसमें लार्ज मसल्स शामिल है, चाहे वो पैरों की हैं चाहे हाथों की हैं, okay. This muscles help performing function such as crawling, standing, walking, climbing and running, कि ये मांसपेशियां रेंगने में, क्रॉल करने में, घुटनों के बल चलने में, खड़े होने में, ठीक है, चढ़ने में, दौड़ने में, इन इन जो बड़े काम होते हैं इसमें शामिल होती हैं। तो इसमें हम अगर gross motor स्किल की बात करें तो यहाँ पे लार्ज मसल्स की बात करें, बड़ी मांसपेशियों की बात कर रहे हैं, जो हमारी किसमें हेल्प करती हैं, चलने में, दौड़ने में, जंप करने में, खड़े होने में, ठीक है, पेड़ों पे चढ़ने में, या छोटे बच्चे को देखो तो धीरे धीरे जब वो घुटनों के बल चलने लगता है, खड़ा होने लगता है, तो बेड पे चढ़ता है, सोफे पे चढ़ता है। तो इसमें gross motor स्किल में जो लार्ज मसल्स की हम बात करते हैं, ठीक है, जो हमारे क्रॉलिंग करने में, दौड़ने में, खड़े होने में, ठीक है, चढ़ने में, वॉक करने में, इसमें हमारी हेल्प करती है, ठीक है।
फिर अगर हम बात करें development of fine motor skill, fine सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल, जिसमें हमारे फिंगर्स का यूज हो रहा है, जिसमें हमारी स्मॉल जो स्मॉल मसल्स है उसका यूज हो रहा है। So fine motor development involves the use of small muscles, सूक्ष्म जो क्रियात्मक कौशल है, छोटी मांसपेशियों का उपयोग शामिल है। इस इमेज में भी आप देख रहे हैं कि एक बच्चा अपने फिंगर्स का यूज कर रहा है, तो इसमें स्मॉल मसल्स का यूज हो रहा है। तो इसमें कौन कौन से काम आ जाते हैं, ठीक है, इसमें होल्डिंग थिंग्स लाइक कप, कि कप को अपने फिंगर से पकड़ना, क्रियोन्स को पकड़ना, pen, turning the pages of a book, कि बुक का भी पेज टर्न करने तो उसमें फिंगर्स का यूज होता है, बटन लगाना होता है तो उसमें फिंगर्स का यूज होता है, चाहे हम ड्राइंग कर रहे हैं चाहे लिख रहे हैं, इन सभी चीजों में जो हमारी स्मॉल मसल्स होती है, जो हमारी फिंगर्स होती है, इनका यूज होता है, ठीक है। तो ग्रोस में, gross motor स्किल में लार्ज मसल्स, चाहे हाथ पैरों की बात करें, और अगर हम फाइन की बात करें तो इसमें स्मॉल मसल्स, हमारी फिंगर्स, इसका यूज होता है, ठीक है। तो इससे आप दोनों में आराम से जो है अंतर आप कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि gross motor development during babyhood. तो बेबीहुड जैसे मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि बेबीहुड जो बच्चा जन्म लेता है तो स्टार्टिंग के टू वीक से लेकर जन्म लेने के बाद का जो फोर्टीन डेज से लेकर टू इयर्स का जो ये टाइम होता है इसको बेबीहुड कहते हैं, ठीक है। बच्चा पैदा होने के दो हफ्ते बाद से लेकर और टू इयर्स तक का स्टार्टिंग का, इसको बेबीहुड कहते हैं। कई जगह आपको इन्फेंसी भी मिल जाएगा, लेकिन ये जो टाइम पीरियड है बेबीहुड। तो किस तरह से gross motor development में अगर हम देखें, थ्री मंथ का होता है बच्चा तो नेक होल्डिंग, ठीक है। फाइव मंथ में सिटिंग विथ सपोर्ट, की एक सपोर्ट लेकर बैठना। फिर एट मंथ आते आते बिना किसी सपोर्ट के बैठता है। फिर नाइन मंथ आते आते बच्चा है सपोर्ट लेके खड़ा होता है। उसके बाद क्रोलिंग, क्रीपिंग, अपने पैरों के बल चलता है, घुटनों के बल चलता है। Standing without support twelfth month आते आते। फिर वॉकिंग विथ सपोर्ट, कि बच्चा चीजों को पकड़कर वॉक करता है धीरे धीरे। थर्टीन मंथ आते आते बिना किसी सपोर्ट के चलने लगता है, वॉक करने लगता है। एटीन मंथ में जब डेढ़ साल का बच्चा होता है तो रन करने लगता है। फिर धीरे धीरे क्लाइंबिंग स्टेयर केस की दो साल, डेढ़ दो साल का बच्चा होता है तो सीढ़ियों पे चढ़ने लगता है। इसी तरह से अगर fine motor स्किल की बात करें तो फोर मंथ का जब बच्चा होता है तो उसके हाथ में कोई चीजें, मतलब कोई हाथ में चीजों को रखो तो पकड़ लेता है, उसके पाम में चीजों को रखो, ठीक है, अंगूठी को रखो या अपनी उंगली को उसके हाथ के बीच में रखो तो उसको पकड़ लेता है, ठीक है। फाइव मंथ का जब बच्चा होता है तो reaching out an object and holding in with both hand, कि दोनों हाथों से चीजों को पकड़ने की कोशिश करता है। सेवन मंथ आते आते holding object with good grasp from palm, कि अपने पाम से अपने हथेलियों से उसको पकड़ने की कोशिश करता है। और नाइन मंथ आते आते क्या करता है बच्चा, holding small object between index finger and thumb, की जो इंडेक्स फिंगर होती है, ठीक है, और जो थंब होता है उसके यूज से चीजों को पकड़ना सीखता है। इसी तरीके से जब बच्चा धीरे धीरे दो साल का होता है, तीन साल का होता है, तो अपनी फिंगर्स का भी यूज करना सीख जाता है, पेन पकड़ने लगता है, स्पून पकड़ने लगता है, ठीक है। तो ये चीजें चाहे हम fine motor स्किल की बात करें जिसमें फिंगर्स या स्मॉल मसल्स यूज हो रही है, चाहे हम ग्रोस motor की बात करें जिसमें हमारी जो लार्ज मसल्स यूज हो रही है, तो ये धीरे धीरे टाइम के साथ होता है। motor जो डेवलपमेंट की बात करें ये टाइम के साथ होता है। और तकरीबन हम देखते हैं कि आठ साल दस साल आते आते बच्चे अपने जो भी अपने जो बॉडी पार्ट्स होते हैं, चाहे फिंगर्स का, चाहे हम आ, हाथ का, पैरों का, जो एक साथ एक तालमेल के साथ एक आ, मतलब समय कोऑर्डिनेशन के साथ सबका एक साथ यूज करना धीरे धीरे बच्चा सीख जाता है। लेकिन अगर हम बेबीहुड की बात करें तो यहाँ पे जो एक कोऑर्डिनेशन है उतना अच्छा नहीं होता जितना एक आठ साल का दस साल का बच्चा होता है, ठीक है। Motor development during early childhood की प्रारंभिक बचपन के दौरान क्रियात्मक विकास। तो अर्ली चाइल्डहुड का मतलब है टू ईयर से लेकर जो फाइव सिक्स ईयर का जो टाइम पीरियड होता है इसको अर्ली चाइल्डहुड कहते हैं, प्रारंभिक बचपन कहते हैं। सो, इसमें अगर हम दो बात करेंगे, development of gross motor skill और development of fine motor skill, इन दोनों की बात करेंगे कि जो अर्ली चाइल्डहुड में किस तरह का बच्चों का gross motor स्किल जो है उसका डेवलपमेंट होता है, किस तरह से fine motor स्किल का डेवलपमेंट होता है। ओके, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं development of gross gross motor skill during early childhood की प्रारंभिक बचपन के दौरान ग्रोस क्रियात्मक कौशल का विकास कैसे होता है बच्चों में। So during the first four और five years the child gains control over gross movements, कि पहले चार या पांच वर्षों के दौरान बच्चा ग्रोस गतिविधियों पर नियंत्रण कर लेता है, जैसे खड़ा होना, चलना, रनिंग करना, जंप करना। धीरे धीरे चार पांच साल का होते होते बच्चा आराम से अपनी बॉडी पे कंट्रोल करता है। इनमें चाहे चलने की बात करें चाहे भागने की बात करें, एक दो साल का बच्चा जब भागने की कोशिश करता है तो गिर जाता है, लेकिन तीन साल चार साल पांच साल होते होते बच्चा धीरे धीरे क्या होता है कि आ, भागते हुए वो गिरता नहीं है, क्योंकि उसने अपने जो रनिंग है, ठीक है, उस पर उसने कंट्रोल कर लिया है। धीरे धीरे चीजें टाइम के साथ होती है। So during the first four और five year the child gains control over gross movement, कि पहले चार पांच वर्षों के दौरान बच्चा जो ग्रोस गतिविधियां हैं उस पर धीरे धीरे नियंत्रण कर लेता है। एक दो साल की या दो या तीन साल के बच्चे के हाथ में बॉल फेंको तो धीरे धीरे जो बॉल की स्पीड है, ठीक है, स्टार्टिंग में उसके हाथ में बॉल नहीं आती, धीरे धीरे वो बॉल को पकड़ना सीखता है, ठीक है, और चार पांच साल के होते होते बच्चा आराम से बॉल को पकड़ लेता है, ठीक है।
Most of the fundamental motor skill like running, catching can be performed with greater accuracy than this were performed during babyhood. कि अगर हम देखते हैं कि दो साल तक जो बच्चे का बेबीहुड का टाइम पीरियड है, उसमें बच्चा चाहे हम दौड़ने की बात करें, चाहे चीजों को पकड़ने की बात करें, उसकी कंपेयर करें तो बच्चा चार पांच साल के आते आते ज्यादा परफेक्ट हो जाता है, अपनी बॉडी पर ज्यादा अच्छे से कंट्रोल करना सीख जाता है। एक, एक दो साल का जो बच्चा है उतनी अच्छे से चीजों को हाथ में नहीं पकड़ सकता जितना एक चार पांच साल का बच्चा पकड़ सकता है। एक, एक दो साल का बच्चा उतनी अच्छे से भाग नहीं सकता जितना एक चार पांच साल का बच्चा भाग सकता है। तो मतलब क्या है कि टाइम के साथ धीरे धीरे बच्चों का जो Motor development है, जो gross motor स्किल है, इसका डेवलपमेंट होता है। The following gross motor activities and skill can be observe among children. कि इस जो हम बात करें टू से लेकर फाइव सिक्स ईयर की जो एक टाइम पीरियड होता है, इसमें कौन कौन सी जो ग्रोस motor जो स्किल है, जो डेवलपमेंट है बच्चों में देखी जाती है। रनिंग, जंपिंग, क्लाइंबिंग, चढ़ना, चाहे बेड पे चढ़ने की बात करें, चाहे सीढ़ियों पे चढ़ने की बात करें, ठीक है। ट्राई साइकिलिंग, जो ट्राई साइकिल जो है तीन पहियों वाली जो साइकिल है उसको चलाना, एक दो साल का बच्चा इतने अच्छे से नहीं चला पाता जितना एक चार पांच साल का बच्चा चला लेता है, क्योंकि धीरे धीरे उसकी जो लार्ज मसल है, पैरों की मसल्स है, वो ज्यादा अच्छे से परफेक्ट तरीके से काम करना स्टार्ट कर देती है। बॉल थ्रोइंग एंड कैचिंग, एक दो साल के बच्चे के हाथ में आप बॉल फेंकिए उतनी अच्छे से कैच नहीं कर पाएगा, लेकिन एक चार पांच साल के बच्चे के हाथ में देखो तो उसको अपना हाथों पर, हाथों को, को हाथ, फिंगर, ठीक है, इन सब का एक कोऑर्डिनेशन के साथ बॉल को इजिली से, आसानी से पकड़ सकता है। ओके, और अगर हम बात करें fine motor स्किल की ड्यूरिंग अर्ली चाइल्डहुड, तो इस एज में अगर हम fine motor स्किल की बात करें, in the early year children ability to work with hands is not so good. कि स्टार्टिंग में हम बात करते हैं, स्टार्टिंग के एक दो साल की बात करते हैं, तो बच्चे जो फिंगर्स का, हाथ का इतने अच्छे से यूज नहीं कर पाते। लेकिन अगर हम टू से लेके फाइव सिक्स ईयर के बीच की बात करें, ठीक है, जैसे जैसे बच्चा बढ़ता है वो अलग अलग एक्टिविटीज करता है जिसमें वो अपनी फिंगर्स का यूज करता है, हाथों का यूज करता है, और इससे क्या होगा कि their fine muscles develop and fine motor skill improve, कि उसका जो ये फाइन मोट जो मसल्स है, ठीक है, चाहे उंगलियों की जो मसल्स है, धीरे धीरे एक्टिविटीज कर करके ये धीरे धीरे क्या है कि ये डेवलप होने लगती हैं, ठीक है। और फिर आप देखेंगे कि एक दो साल का बच्चा, एक एक साल का बच्चा उतने अच्छे से अपने फिंगर्स का या स्पून का यूज नहीं कर सकता, उतनी पेन को ठीक से नहीं पकड़ सकता जितना एक चार पांच साल का बच्चा अपने हाथों से पकड़ सकता है। So their fine muscles develop and fine motor skill improve, कि इससे क्या होता है कि उनकी जो छोटी मांसपेशियां होती हैं वो विकसित होती हैं और जो सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल है, जो fine motor स्किल है, उसमें इंप्रूवमेंट होती है।
Better eye hand coordination also helps in the development of fine motor skill, कि बेहतर नेत्र हाथ समन्वय की सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल के विकास में मदद करता है। ओके, तो धीरे धीरे fine motor skill की बात करें तो धीरे धीरे हाथ में फिंगर्स की बात करें, हाथ की बात करें, आंखों की बात करें तो एक अच्छा कोऑर्डिनेशन होने लगता है। During early childhood activities such as tearing, cutting, pasting, playing with dog और clay, drawing help improve the child's eye hand coordination and fine motor skill. कि प्रारंभिक बाल्य अवस्था में अगर fine motor स्किल की बात करें, इसमें हमारी छोटी मसल्स यूज हो रही है, तो इसमें क्या होता है, चाहे चीजों को फाड़ना, पेजेस को फाड़ना, काटना, चिपकाना, आटे या मिट्टी से बच्चे खिलौने बनाते हैं, चित्र बनाते हैं, जैसी गतिविधियों से बच्चे की जो आंख है, हाथ है, ठीक है, इनका आपस में कोऑर्डिनेशन होता है और धीरे धीरे इन्हीं एक्टिविटीज से जो बच्चों का जो fine motor स्किल है वो धीरे धीरे डेवलप होता है। Okay, so following are some of the skills that a child can do the age of five. कि कुछ एक्टिविटीज एक्टिविटीज की हम बात करते हैं जो फाइव सिक्स ईयर तक की एज तक बच्चा धीरे धीरे करता है और उसकी जो fine motor स्किल है उसमें इंप्रूवमेंट या उसका डेवलपमेंट होता है। तो कौन कौन सी स्किल है? सेल्फ फीडिंग, बच्चा धीरे धीरे चार पांच साल का होते होते खुद खाने लगता है, ठीक है, खुद कपड़े पहनने लगता है, अपनी कंघी जो है, ग्रूमिंग की बात करें, कंघी की बात करें, आ, आ, सर में तेल लगाना, बाल झाड़ना, ये चीजें खुद बच्चा करने लगता है, खुद से लिखने लगता है। कॉपिंग की बात करें, नकल की बात करें तो अलग अलग शेप्स होते हैं, चाहे सर्कल है चाहे ट्रायंगल है, इस तरह के जो शेप्स हैं देखकर बच्चा बनाने लगता है। और धीरे धीरे एक तीन साल का बच्चा जितने मतलब जिस तरह से सामने चीजों को कॉपी करके बनाता है और एक पांच साल का बच्चा बनाता है, तो इसमें भी आप देखेंगे धीरे धीरे जब फिंगर्स का यूज करता है तो धीरे धीरे जो ये फाइन जो मसल्स हैं ये डेवलप होने लगती है, तो धीरे धीरे बच्चों की जो एक ग्रिपिंग है इसको ये और इम्प्रूव होती है और बच्चा फिंगर्स का और बेहतर तरीके से यूज करना सीख जाता है। ओके, तो आज के इस वीडियो में Motor development में हमने जाना कि जो Motor development का मतलब है कि जो हमारी जो मसल्स की जो मूवमेंट होती है, चाहे हाथों की, चाहे पैरों की, चाहे फिंगर्स की, और इसमें भी ग्रोस मतलब जहाँ लार्ज मसल्स काम आती है, पैरों की, हाथों की, ठीक है, चाहे फाइन जिसमें हम फिंगर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें स्मॉल मसल्स जो है उसका यूज होता है। ओके, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।